हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ विंटर स्पेशल gajar ka halwa. ये बनाने में बहुत ही आसान है और बिल्कुल हलवाई स्टाइल मैंने बनाया है। इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी, आइए देखते हैं। हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए 1 किलो ग्रेट किए हुए गाजर, 200 ग्राम मावा, 250 ग्राम दूध, 80 से 90 ग्राम घी, 150 ग्राम चीनी, 2 से 3 टीस्पून पिस्ता, 12 से 15 कटे हुए बादाम, 12 से 15 काजू, हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। सबसे पहले हम एक हैवी बॉटम की कढ़ाई लेंगे और फिर इसे गर्म करेंगे। उसके बाद हम इसमें ग्रेट किए हुए गाजर ऐड कर देंगे, साथ में दूध ऐड कर देंगे। दूध ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर हाई फ्लेम पर कुक करेंगे। गाजर बॉयल होना स्टार्ट हो गई है। इस तरह से हम इसे चलाते रहेंगे बीच बीच में। चलाने के बाद हम इसे अच्छे से फैला देंगे जिससे ये जल्दी से ड्राई हो जाए। गाजर अच्छे से बॉयल हो चुकी है, पानी इसका सूख चुका है, इसमें हल्का हल्का मॉइस्चर बचा हुआ है। अब हम फ्लेम को बिल्कुल मीडियम कर देंगे और फिर इसे 5 से 7 मिनट के लिए ढक कर कुक करेंगे। 5 से 7 मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक करेंगे गाजर सॉफ्ट हुई है कि नहीं। गाजर बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे।
चीनी गल जाने के बाद देखिए कितना सारा पानी निकला हुआ है। इसे हम बिल्कुल अच्छे से ड्राई करेंगे। हलवे को आप बीच बीच में चलाते रहें, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा। हलवा बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो चुका है। अब हम इसमें घी ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं। मैंने घी का यूज़ किया हुआ है, घी से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। घी डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे कुक करेंगे। घी अच्छे से गल चुका है। अब हम इसे घी में अच्छे से भूनेंगे। फ्लेम का आप खास ख्याल रखें, फ्लेम को मीडियम ही रखें और बीच बीच में चलाते रहें। जब हलवा घी में अच्छे से भून जाएगा तब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। हलवा काफ़ी हद तक ड्राई हो चुका है, लेकिन ये अभी घी में अच्छे से भुना नहीं है, तो हम इसे थोड़ा सा और भूनेंगे। हलवा काफ़ी हद तक भुन चुका है, इसमें काफ़ी अच्छी शाइनिंग आ चुकी है और ये बहुत ज़्यादा गला भी नहीं है। ओवर कुक हमने नहीं किया है गाजर को, बिल्कुल परफेक्टली कुक हुए हैं। ये देखिए अभी घी अलग नहीं हो रहा है, तो हम इसे थोड़ा देर और भूनेंगे। अगर आप ज़्यादा घी खाना पसंद करते हो तो आप 10 से 15 ग्राम बढ़ा सकते हैं।
अब ये अच्छे से भून चुका है, घी भी अलग होना शुरू हो गया है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इस हलवे को ठंडा होने देंगे। हलवा ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें मावा ऐड कर देंगे। मेरा मावा सॉफ्ट है तो इसीलिए मैं इसे हाथों से क्रश कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे ग्रेट करके डाल सकते हैं। मावा डालने के बाद अब हम इसमें इलायची पाउडर ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून। अब हम इसमें कटे हुए बादाम ऐड कर देंगे। थोड़े से हम गार्निशिंग के लिए बचा लेंगे। इसके बाद काजू ऐड कर देंगे। काजू डालने के बाद 1 से 1.5 टीस्पून हम इसमें पिस्ता डाल देंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे मावा और ड्राई फ्रूट आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं। ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुका है। दिखने में भी बिल्कुल halwai style हलवा लग रहा है। अब हम इसे सर्व करेंगे। सर्व करने के लिए एक प्लेट लेंगे। अगर आप ज़्यादा लोगों को सर्व कर रहे हैं तो बिल्कुल इस तरह से सर्व करें। अगर आप किसी एक इंसान को सर्व करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल इस तरह से सर्व करें। जो ड्राई फ्रूट्स हमने बचाए हुए थे अब हम उससे गार्निशिंग करेंगे। सबसे पहले बादाम डाल देंगे। बादाम डालने के बाद काजू स्प्रिंकल कर देंगे। इसके बाद कटे हुए पिस्ते डाल दें। पिस्ते डालने के बाद हम इसके ऊपर इलायची पाउडर डाल देंगे थोड़ा सा।
gajar ka halwa सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।